अपको यह जो भराइटी दिखा रहा है यह बिल्कुल एक नया भराइटी है तो इसका बारे में हम कुछ बताएंगे और इसका खासियत भी हम बोलेंगे इसका खासियत क्या है यह सब कुछ इस वीडियो में रहेगा तो उसे पहले मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक कम हम ए जो भराइटी आपको दिखा रहा है यह रेट डाइमंड वान गौ अप है ठीक हे तो इसका प्त्तस देखिए यह थोड़ा से लंबा होता है इसका ठीक है और इसका जो खासियत है इसमें बहुती अच्छा पैदावार है इसका ठीक है इसमें फूरूट लगा है और य थोड़ा सा लंबा होगा ठीक है लेकिन यह बहुत ही आच्छा भरैटी है रेड डाइमंड वान है ठीक है और इधर भी देखिए एक फूरूट है ठीक है ऐसा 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 फूरूट होगा ठीक है और इसमें पोडेक्शन बोले तो बहुत ही आच्छा पोडेक्शन है बहुत ज टेंपरेचर का कोई बरसत का कोई दिक्कत नहीं है यह 45-46 तक टेंपरेचर इसका उपर से जाएगा तो कुछ दिक्कत नहीं होगा ठीक है 45 तक इसका टेंपरेचर यह लगा सकते है आप ठीक है देखिए यह बिल्कुल नया वरैटी है इसका जो फूरूट है फूरूट का लं लेवल है किसी किसन सतियों को चाहिए तो कॉंट्रक करेगा मिल जाएगा ओल ओवर इंडिया में और बिल्कुल अर्जिनाल प्लांट है ठीक है यह में प्लांट बांडिंग क्या हुआ देखिए सब प्लांड बांडिंग क्या हुआ है ठीक है यह रेडी हो गया है यह सा बारिस हुआ है और उसके उपर धूप लगा है उसलिए ऐसा कलार भी आ गया है देखो और मिठी का उपर सब पड़ा है उसलिए खराब हो गया कीडा लग गया ऐसा कुछ हो गया लेकिन इसका पोडेक्शन देखिए कितना अच्छा पोडेक्शन है छोटा सा प्लांट में कि इसल स्यूर्ण पोडेक्शन है जूह तौट आफ बनाशा का दू rubbing देखेंगे करते जो लाटी पुई देखुए च्छाक रिप बेखो मैं यह किसा चाहिए तो प्लाइब करिए घड़ाइग इलेख़्ाएं कि अलोबार इंडिया में बिखिए यह बिकुल न्या ऒरैट ठीक है ठीक है थैंक यू जाइ जाइकी सान